कि we are have our last solution is find the STF and HGM of 144 and 180 and 184 by using prime factorization method. आपको prime factorization method से करना है। थो solution सार्ट कर दिया हम। जैसे कि पहले हमने LCM लिया ह। LCM लिया हमने 1 4 कंप और 180 कंप और 184 कंप ठीक है करी हम LCM लेते हैं 2 से करी के 2 7 जा 14, 2 2 जा 4, 2 3 जा 6, 2 6 जा 12, 2 1 जा 2, 2 8 जा 16 2 9 जा 18 आव यह 3 से करें के 3 1 जा 3 9 जा 9 और 3 1 जा 3 ठीक है अब है 180 का 180 का हम करें के 2 से 2 9 जा 18 और 0 की 0 2 4 जा 8 जा 10 जा 5 यानि 2 5 जा 10 तू अभी हमारा 2 से नहीं जाएगा क्योंकि 45 ब्दया नहीं हम से करें करें 5 3 से 3 बन जा 3 जा जा 15, 3 5 से 15 3 5s are 15 और 5 5s are 5 184 गां 2 9s are 18 और 2 4s are और अब आफ 2 2s are 4 और 2 4s are 8 1 लरेज्या हसल ठीगे तो 6s are 12 2 6s are 12 2 2 jump 4 और 2 3 jump 26 23 का 23 अब हम लेंगी हमारा S3 अफीगा आफीगा आफीगे जैसे ही तालेंगे? पाले 144 का जो आया हमारा 2 2 और 3 यानि 2 इंटो 2 2 इंटो 2 और 3 इंटो 3 अब अगला है 180 का 2 इंटो 2 3 इंटो 3 3 इंटो 2 इंटो 2 और 2 इंटो 3 यानि इन तीनों में एक ये ये कोमन है 2 इंटो 2 set नीकाले आफ में? हाएस कोमन पावर रुपी इंटेन मसे ये वाले 2 कोमन नेले है और इसमें कुछ कॉमने है इसमें टू आ रहा है इसमें नी आ रहा फिर इसमें आ रहा है तो तो तीनो में सही हुना जी है तो इसका अंजी है